हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने all time classes Saharanpur channel पर। दोस्तों मैं Sanjeev Tomar एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं और आप सभी के लिए जो हमने स्पेशल बैच चलाया है एसएससी जीडी का, उसकी एक क्लास लेकर आया हूं, ठीक है ना। तो हमारी जो आज की ये क्लास है ये किससे संबंधित है? ज़्यादातर एसएससी जीडी और ये क्या है दोस्तों, ये है जस्ट वेट, ये है यूपी पुलिस, ठीक है ना, और रेलवे, इन सभी से संबंधित होने वाली है। और टॉपिक कौन सा है हमारा आज का टॉपिक आपका होने वाला है, ये है आपका प्रॉफिट एंड लॉस का। तो ठीक है दोस्तों, तो प्रॉफिट एंड सॉरी साधारण ब्याज का ये टॉपिक है और ये जो साधारण ब्याज का टॉपिक होने वाला है, इस टॉपिक की खास बात यह है दोस्तों कि आप यहाँ पर एक तो पहली बात तो यही है, आप इस बात से परेशान होंगे कि ये सर आपने क्या किया है, यहाँ पे तो क्लास साधारण ब्याज थ्री लिखा हुआ है, यहाँ पे लेक्चर वन, तो इसका मतलब क्या हुआ? तो इसकी इसके बारे में भी मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगा, क्योंकि हमने जो यहाँ पे दोस्तों अपनी क्लास है, क्लास का जो क्लासिफिकेशन या फॉर्मेट किया है, जस्ट वेट, यहाँ पे जो क्लास का फॉर्मेट है हमारा वो दो तरीके से है। एक तो है दोस्तों बेसिक क्लास में, ठीक है ना, और एक है आपका लेक्चर के अंदर। तो बेसिक क्लास की बात यह है कि दो तो इसकी बेसिक क्लास हुई, एक पहली थी एक दूसरी, ठीक है ना, और एक हुआ इसका लेक्चर। और याद रखना बेसिक क्लास इतनी बेसिक होती है दोस्तों कि आपको वो दोनों तरीके से बताया जाता है, ठीक है ना, किस तरीके से आप इसे सोल्व कर सकते हो और कैसे आप इसे सोल्व करोगे, ठीक है ना। जो भी आपका तरीका हो सकता है, आसानी से जितना भी आसान हो सकता है इसके अंदर बताया गया। यानी कहने का मतलब यह है, अगर बच्चा शून्य स्तर से भी स्टार्ट करे ना दोस्तों, तब भी वो सीख सकता है, ठीक है ना, ऐसा मेरा दावा है, अनुमान है। तो ठीक है दोस्तों, चलिए फिर शुरुआत करते हैं आज की हम अपने क्लास की आज के विचार के साथ। अगर आपका बेसिक बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो आप भी देख सकते हैं, ठीक है ना। चलिए फिर दोस्तों शुरुआत करते हैं। शुरुआत करते हैं आज के विचार से। आज का विचार क्या है? आज का विचार है महात्मा गांधी जी का विचार है, जो राष्ट्रपिता हैं हमारे, तो उनके विचार जाहिर सी बात है आसानी से समझ नहीं आएंगे, क्योंकि अच्छे बड़ जो महान पुरुष होते हैं उनकी बातें थोड़ी सी अजीब तरीके होते हैं, जिसे आप लोग यानी हम आसान भाषा में समझना चाहते हैं वो आसान भाषा में उनका अर्थ नहीं निकलता। चलिए कोई नहीं, कोशिश करते हैं समझने की। यहाँ पे लिखा क्या गया, ऐसे जिए जैसे आपको कल मरना है, ऐसे जिए जैसे आपको कल मरना है, और सीखे ऐसे जैसे आपको हमेशा जीवित रहना है। तो मतलब यह है कि आपकी नॉलेज इतनी अच्छी होनी चाहिए कि अगर कोई दूसरा भी है तो आपको फक्र से कह सके कि इस बंदे का सिलेक्शन होना ये तय है, ये बंदे का सिलेक्शन होना ही होना चाहिए इस बंदे का। तो ये बात कही महात्मा गांधी जी ने। तो मतलब आपको समझ आया होगा अच्छी तरीके से कि आपको किस तरीके से जीना है और किस तरीके से आपको ये आपको सीखना है, ठीक है ना। तो यही विचारधारा आपको हमेशा अपने मन में रखनी चाहिए और उसी के अकॉर्डिंग आपको काम करना चाहिए, ठीक है ना। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं आज की हम अपने क्लास की। तो एक एक चार्ट है दोस्तों, इस चार्ट के अंदर कुछ डिपार्टमेंट दिखाए गए हैं। इन डिपार्टमेंट के ये दिखाए क्यों गए कि आप जिस भी डिपार्टमेंट की प्रिपरेशन कर रहे हैं इनमें से जो डिपार्टमेंट दिखाए गए हैं इन सभी के अंदर, ठीक है ना, ये साधारण ब्याज यानी simple interest का चैप्टर मिलने वाला है। तो यहाँ पे चैप्टर की शुरुआत करने से पहले हम इसके जो बेसिक फॉर्मूले हैं उन्हें समझ लेते हैं पहले। तो बेसिक फॉर्मूले क्या है साधारण ब्याज के? यहाँ पर एक तो साधारण ब्याज बराबर यहाँ पर था आपके पास P into R into T upon सौ, ठीक है। और दूसरा था एक स्पेशल फॉर्मूला था ए इंटू हंड्रेड और यहाँ पर P और सौ प्लस आर टी। वैसे तो अगर बेसिकली मैं आपको बताऊं तो हमने इन फॉर्मूलों का बहुत कम यूज किया और दूसरे तरीके से सोल्व किया। वो किस तरीके से आप भी जानते होंगे, अगर आप किसी को ब्याज पर पैसे दो तो जाहिर सी बात है ब्याज पर पैसे देने का मतलब है आपको प्रॉफिट ही होगा, मतलब क्या है, लाभ होगा। तो ब्याज जो है यहाँ लाभ का काम करेगा, तो फिर लाभ हानि वाले कॉन्सेप्ट से आप क्वेश्चन सोल्व कर सकते हो, है ना इजी। चलिए फिर अब शुरुआत करते हैं आज के हम अपनी क्लास की। एक निश्चित साधारण ब्याज की दर पर, एक बात याद रखना दोस्तों, ये बेसिक टू एडवांस होगी, यहाँ पे कोई सिंपल तरीके कुछ नहीं बताया जाने का, ठीक है ना। जैसा होगा बस स्टैंडर्ड लेवल रहेगा। और अब याद रखना ये क्लास अच्छी स्तर की रहेगी, तो आप अपना, ठीक है ना, कॉन्सेंट्रेट अच्छे से बनाकर बैठना यहाँ पर। एक निश्चित साधारण ब्याज की दर पर आठ सौ रुपये तीन वर्षों में नौ सौ छप्पन हो जाते हैं। कितने? आठ सौ हैं आपके आठ सौ कितने हो जाते हैं? नौ सौ छप्पन। तो कितने का प्रॉफिट हुआ? एक सौ छप्पन का कितने पे? आठ सौ पे गुना क्या कर दोगे? सौ बटे तीन, तो दो जीरो सौ दो जीरो कटी, तो यहाँ पे कितना हुआ? तीन पंजे पंद्रह और तीन दूनी छः, तो यहाँ पे छः अट्ठे अड़तालीस और तो साढ़े छः परसेंट दर थी, पहले कितनी थी? साढ़े छः परसेंट। तो आर आपने निकाल लिया। अब क्या कहा, यदि दर चार परसेंट बढ़ा दी जाए तो आठ सौ रुपये तीन वर्षों में कितने हो जाएंगे? इसका मतलब अब दर बढ़ा दी गई, तो कितनी बढ़ा दी गई दोस्तों? दर बढ़ा दी गई चार परसेंट, तो अब दर हुई आपकी दस परसेंट, यानी चार और ऐड कर दोगे इसमें तो कितना हुआ? दस पॉइंट पाँच परसेंट, ठीक है ना, दस पॉइंट पाँच परसेंट अब दर है। तो बस अब आपको निकाल देना है क्या कि कितना मिश्रधन रहेगा। मिश्रधन निकालना तो जाहिर सी बात है आपको, या तो हमने जो दूसरा तरीका बताया वो निकाल दीजिए, अदरवाइज सौ तो सॉरी कितना है धन यहाँ पे, धन है आपका आठ सौ, आठ सौ पे एक सौ तीन साल का है ना, तो तीन की इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए और ये हो जाएगा कितना सौ प्लस के, यानी कितना हो जाएगा ये दस पॉइंट पाँच गुना तीन और बटे सौ, और इसे एक ब्रैकेट में ले लीजिए, ये मिश्रधन हो जाएगा। जब इस मिश्रधन को निकाल दोगे तो आपको मिल जाएगा ये सारा कैलकुलेशन करने पर एक हज़ार बावन, ठीक है ना, ये आपको ध्यान रखना है। तो, तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, करते हैं दोस्तों। एक वर्ष में पाँच हज़ार रुपये बढ़कर पाँच, पाँच हज़ार सात सौ हो जाते हैं, कितने का प्रॉफिट हुआ? पाँच हज़ार थे वो कितने हुए? पाँच हज़ार सात सौ, तो प्रॉफिट कितना हुआ? सात सौ का प्रॉफिट कितने पर? पाँच हज़ार पर, गुना कितना रहा? सौ, ठीक है। एक वर्ष की बात थी तो यहाँ से निकल गई आपकी दर, तो चौदह परसेंट दर थी, कितनी थी? चौदह परसेंटेज are थी। उसने कहा कि उसी पाँच वर्ष के बाद उसी दर पर सात हज़ार रुपये कितने हो जाएंगे? पाँच वर्ष के बाद, ठीक है ना, सात हज़ार रुपये कितने हो जाएंगे? तो ठीक है, अब है सात हज़ार रुपये हो जाएंगे, इसका मतलब मिश्रधन निकालना है आपको ये, तो चौदह पंजे सत्तर यानी एक सौ सत्तर परसेंट आप निकाल दीजिए बस, एक जीरो सौ तो ये जीरो गई, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस और डबल जीरो ग्यारह हज़ार नौ सौ हो जाएंगे, ठीक है ना।
यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, देखते हैं इसमें क्या कहा गया। यहाँ पर देखिए, यदि पच्चीस सौ रुपये का आठ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर पर साधारण निवेश किया जाए तो वह कितने वर्षों में तैंतीस सौ हो जाएंगे। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ तक तो हमें तो वर्ष ही तो निकालने हैं। कितने थे आपके पच्चीस सौ और हो जाएंगे कितने तैंतीस सौ। जाहिर सी बात फ़ायदा देख लीजिए, प्रॉफिट कितना का हुआ यहाँ पर, आठ सौ का लाभ है, कितने पे पच्चीस सौ पे, गुना कितना सौ परसेंट। ये तो परसेंटेज निकालने का तरीका है। और दर अगर चाहिए तो आपको क्या करना होगा, समय चाहिए तो दर से भाग दे दीजिए बस। जीरो से जीरो, पच्चीस चौके सौ और आठ से आठ, तो टी बराबर चार वर्ष में, ठीक है ना, चार साल में वो कितना हो जाएगा आपका, इतना हो जाएगा तैंतीस सौ रुपये। ये रहा। वह धनराशि क्या है जिस पर, वह धनराशि क्या है जिस पर एक्स वर्षों का एक्स प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज एक्स हो जाए। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो धनराशि निकालनी ना, तो साधारण ब्याज एक्स है, पी टाइम के लिए एक्स गुना एक्स, एक्स टाइम के लिए बटे कितना रहा सौ, एक एक्स एक्स काट दीजिए, इसकी इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, पी बराबर कितना हुआ सौ बटे एक्स, तो वो धनराशि है सौ बटे एक्स। ठीक है। अच्छा, इसमें क्या कहा गया ध्यान दीजिए, पाँच सौ रुपये का छः महीने का आठ प्रतिशत छमाही ब्याज दर कितना होगा। पाँच सौ रुपये का, ठीक है ना, छमाही ब्याज दर पूछा गया तो जो कहा गया उसे ध्यान से रखना। छमाही कहा तो छः महीने में कितनी छमाही होगी, छः महीने में एक छमाही, ठीक है ना, तो एक छमाही होगी यहाँ पे। तो जाहिर सी बात है एक लेना होगा बस आपको। पाँच सौ का कितना निकालना है, पाँच सौ का सिर्फ निकालना है आपको आठ परसेंट, ठीक है ना, पाँच सौ का आठ परसेंट निकाल दिए, एक बटे सौ, पाँच अट्ठे चालीस रुपये, ठीक है, तो ब्याज रहेगा आपका चालीस रुपये। यहाँ पे है यदि मूलधन और उस पर एक वर्ष के ब्याज के बाद मिश्रधन का अनुपात दस अनुपात दो हो जाता है तो ब्याज की वार्षिक दर क्या होगी, ब्याज की वार्षिक दर क्या होगी। ठीक है, दस दो का अनुपात हो जाता है, तो इसका मतलब दस था तो हुआ कितना बारह, तो प्रॉफिट हुआ ना दो का, कितने पर दस पर, गुना क्या करोगे सौ, तो इससे काट दीजिए बीस परसेंट थी दर आपकी, कितनी थी ये रही बीस परसेंट।
यहाँ पर साधारण ब्याज की किस विशेष दर पर दस हज़ार रुपये दो वर्षों में बारह सौ हो जाते हैं। यदि ब्याज की दर चार प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो वही एक हज़ार रुपये तीन वर्षों में कितने हो जाएंगे? कोई प्रॉब्लम नहीं है। कितने थे यहाँ पे? एक हज़ार, ठीक है ना। एक हज़ार से कितने हुए वो? बारह सौ, तो प्रॉफिट हुआ ना कितने का? दो सौ का, एक हज़ार पर, ठीक है, हंड्रेड से के मल्टीप्लाई कर दोगे और दो वर्षों में तो दो से डिवाइड कर दीजिए। लीजिए ये हुई तीन जीरो, तो दस परसेंट आपकी दर थी। उसने कहा यदि दर चार परसेंट बढ़ा दी जाए तो चार परसेंट बढ़ाने का मतलब कितनी हुई दर? चौदह परसेंट, तो ये लेनी होगी आपको। और तीन वर्ष में चौदह दिया बयालीस, तो एक हज़ार का ए निकालना है। अब एक हज़ार का कितना करना? चौदह तिया बयालीस, एक सौ बयालीस परसेंट बटे सौ, इससे ऐसा काट दीजिए तो ये हुआ चौदह सौ बीस। कितना हो जाएगा वो तीन साल में? चौदह सौ बीस रुपये। अच्छा, यहाँ तक तो अब तक मेरे ख्याल से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन को भी देखते हैं। इक्कीस सौ रुपये की राशि दो वर्षों में, इक्कीस सौ रुपये पर दो वर्षों में तेईस सौ बावन हो गई। कितनी हो गई वो? तेईस सौ बावन। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर प्रॉफिट हुआ। कितना था वो? इक्कीस सौ थी आपकी, ठीक है ना, इक्कीस सौ, और हुई कितनी हुआ? तेईस सौ बावन। तो प्रॉफिट हुआ कितने का प्रॉफिट हुआ यहाँ? दो सौ बावन का, ठीक है। कितने पर? इक्कीस सौ पर, गुना क्या कर दोगे? सौ, ठीक है। दो वर्षों में थी, दो सौ और डिवाइड कर दीजिए, दो जीरो सौ दो जीरो, इक्कीस कम इक्कीस और इक्कीस दूनी बयालीस, तो छः परसेंट ब्याज की दर थी, छः परसेंट ब्याज की दर थी। तो यदि ब्याज की दर एक परसेंट घटा दी जाए तो ब्याज क्या होगा? अगर दर फिलहाल उस टाइम कितनी थी? छः परसेंट, और अब दर कर दी जाए कितनी? पाँच परसेंट, तो दो वर्षों में कितना होगा? कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इक्कीस सौ तो राशि ही थी आपकी, अब निकालना कितना है आपका, यानी पाँच परसेंट और कितने के लिए? दो साल के लिए, और बटे क्या कर दोगे आप? सौ, दो जीरो से दो जीरो, ये हो गया इक्कीस, दो सौ दस। कितना हुआ ये? दो सौ दस। तो ठीक है, आठ सौ रुपये की राशि तीन वर्षों में साधारण ब्याज की दर पर नौ सौ बीस हो जाती है। कितनी हो जाती है? नौ सौ बीस। तो जाहिर सी बात है, अब जैसा कहा गया वो तो आपको करना ही होगा। कहा यह है आठ सौ की राशि नौ सौ बीस हो जाती है। कितने का प्रॉफिट है? एक सौ बीस का, और बटे कितना? आठ सौ, गुना कितना करूँगा? सौ बटे तीन, जीरो से जीरो, ठीक है, पंद्रह अट्ठे, ठीक है ना, यहाँ पर हुआ पंद्रह अट्ठे, तो पाँच परसेंट थी, इसका मतलब दर आर कितनी थी, पाँच परसेंट। उसने कहा क्या, यदि दर तीन प्रतिशत प्रति वर्ष बढ़ा दी जाए तो समान अवधि में वह राशि कितनी हो जाएगी। तो तीन प्रतिशत बढ़ा दी जाए, इसका मतलब कितनी हुई वो आठ परसेंट। अगर वो आठ परसेंट हो जाती है दोस्तों तो आठ सौ का कितना निकालना है, अब आठ ही परसेंट निकालना, तीन परसेंट और बढ़ा दिया ना, तो ठीक है आठ सौ रुपये का यहाँ पर हुआ आठ यानी एक सौ आठ परसेंट, सॉरी आठ दिया चौबीस, ठीक है ना, कितना हुआ आठ दिया चौबीस, एक मिनट, एक सौ चौबीस और बटे कितना रहा सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ए बराबर, ठीक है ना, कितना हो जाएगा आठ चौक बत्तीस, नौ नौ, ये ठीक है, तो ये हो जाएगा नौ सौ बानवे। यहाँ पर ध्यान दीजिए, किसी धनराशि पर तीन सहित तीन बटे चार प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से दो सही एक बटा तीन वर्ष का ब्याज दो सौ दस रुपये है। राशि कितनी थी, पी थी राशि, और ये कितना रहा, यहाँ पर रहा चार तिया बारह, कितना था तीन सही तीन बटे चार, चार तिया बारह तीन पंद्रह, पंद्रह बटे चार, ठीक है। और समय कितना रहा यहाँ पर, ये छः एक सात, सात बटा तीन और बटे में सौ और लिख लीजिए, यहाँ पर कितना हो जाता है दो सौ दस। तो ठीक है, यहाँ तक तो तीन पंजे पंद्रह, तो और काट दीजिए कुछ, सात इक्कीस, पाँच छः तीस, ठीक है, चार सौ की गुणा कर दीजिए, पी बराबर चार छः चौबीस और दो जीरो ये रही, तो चौबीस सौ। पैसे कितने थे, चौबीस सौ थे, ये रहे। आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से कौन सा धन चार वर्षों में कितना छियासठ सौ हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा छियासठ सौ। आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर कितना रहा, तो धन, तो जाहिर सी बात है कितना हो जाएगा। वैसे भी कर सकते हो आप, जो मेथड कल अप्लाई किए थे, क्या था, अगर ये सौ परसेंट है, है ना, ये तो पी है, धन को ये बोलते ब्याज क्या होता था आर टी, और ये कितना होता था सौ प्लस आर टी, ये ए था, ये एस आई, ठीक है। और यहाँ पे ए कितना बना, यहाँ पर बना एक सौ आठ सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस को क्या बोल दें यहाँ पे छियासठ सौ, अगर इससे इसे डिवाइड करें दो और दो से सौ को तो पचास का मल्टीपल है सिर्फ। कितने का? पचास का। अगर ये पचास का मल्टीपल है तो धन कितना था? ये भी पचास का ही मल्टीपल, तो पाँच हज़ार रुपये धन रहा होगा। कितना रहा होगा? पाँच हज़ार रुपये धन। यहाँ पर अगला क्वेश्चन, कितनी धनराशि छः वर्ष में चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर चार सौ छियानवे हो जाती है? ये भी कुछ इसी तरीके से करना है, ठीक है ना। तो अगर देखना है धन कितना होगा, सौ परसेंट, आर टी ब्याज होता था आपका, ठीक है ना, और यहाँ पे ए होता था सौ प्लस आर टी, कितना होता था ए? सौ प्लस आर टी। तो सौ प्लस आर टी का मतलब कितना हुआ? सौ प्लस आर टी। तो यहाँ पर हुआ एक सौ चौबीस, एक सौ चौबीस को बोल दिया आपको, क्या बोल दिया यहाँ पे? चार सौ छियानवे, है ना, चार सौ छियानवे। तो ये जितने का मल्टीपल हुआ, कि कितने का मल्टीपल होगा? ये होगा आपका चार का मल्टीपल, ठीक है ना। अगर ये चार का मल्टीपल है तो धन भी चार का ही मल्टीपल रहेगा, जाहिर सी बात है। तो कितना रहा? चार सौ। तो ये बना आपका आंसर, ठीक है ना। इस बात को थोड़ा ध्यान में रखना। तो ये क्वेश्चन करते हैं दोस्तों, देखिए कितने धन का पाँच प्रतिशत साधारण ब्याज की दर पर तीन महीने में जमा करने के लिए मिश्र धन एक हज़ार पच्चीस हो जाएगा? कितना हो जाएगा? एक हज़ार पच्चीस। तो ये आपको ध्यान में रखना है, है ना। चलिए करते हैं इस क्वेश्चन को सोल्व। बस थोड़ी सी बात ध्यान रखने की, यहाँ तीन महीने में साल कितने होते हैं? एक बटा चार साल होते हैं। करना चाहो कन्वर्ट कर दो, अदरवाइज तो कोई प्रॉब्लम हमें है नहीं। तो चलिए, तो कितने मूलधन को, तो जाहिर सी बात क्या निकालना आपको, पी निकालना है, ठीक है ना। अगर पी निकालना तो फॉर्मूला क्या था आपका, ए गुना सौ और bracket P hundred plus R T, ठीक है। ए कितना है? एक हज़ार पच्चीस गुना कितना है? सौ, और पी कितना है? पी तो आपको निकालना ही ऑलरेडी, और यहाँ पर कितना है? सौ plus R T, R T कितना है यहाँ पर? पाँच गुना तीन, ठीक है ना, पाँच गुना तीन। तो ये हो गया पच्चीस गुना सौ, और यहाँ पर कितना है? पी, उसकी वैल्यू अगर रख ली जाए तो कितना रहेगा यहाँ पर? एक सौ पंद्रह।
सॉरी एक बटे बारह भी रखना होगा यहाँ, एक बटे चार बन जाएगा ना, ठीक है। तो अगर ये एक बटे चार मिला आपको तो इसे रफ कर दीजिए यहाँ पे, यहाँ पे कितना रह जाएगा, चार सौ पाँच बटे चार सौ, चार सौ पाँच बटे चार, ठीक है ना, यहाँ पर रह जाएगा चार सौ पाँच बटे चार। चलिए चार सौ पाँच बटे चार ये मिला। अब इससे से काट दोगे तो आप इसे काट सकते हो कितनी दफ़ा, यहाँ पे इसे काटोगे तो चार पंजे बीस, पाँच दफ़ा काट दोगे, पाँच चौक बीस, तो पी बराबर कितना रहा, दो हज़ार रुपये आपका धन था। कितना था, दो हज़ार रुपये धन। तो चलिए यहाँ पे करना है, राम ने महेश से एक रुपये में एक रुपये में आठ पैसे की साधारण ब्याज पर ऋण लिया, यानी एक रुपये का आठ पैसे आपको ब्याज देना है। तीन वर्ष के बाद उसने महेश को कुल ग्यारह सौ अठहत्तर रुपये दिए। राम ने कुल कितने रुपए ऋण लिए थे? ठीक है, तो जाहिर सी बात है आपको वही फॉर्मूला अप्लाई करना होगा जो मैंने थोड़ी देर पहले हमने बताया था आपको, उसे ही रखते हैं। ये one seven eight into hundred, यहाँ पर पी और यहाँ पर कितना सौ प्लस तीन वर्ष है ना, आठ गुना तीन तो आठ तिया चौबीस, एक सौ चौबीस, one seven eight into hundred, ये पी और ये वन टू फोर। तो यहाँ से अगर इसे आप इसे कैंसिल करते हो तो ठीक है ना, जब आप इसे कैंसिल करोगे यहाँ पर तो कितना कितनी दफ़ा होगा, आठ तिया चौबीस हुआ ना, एक सौ अठहत्तर। तो अगर देख लिया जाए नौ पॉइंट पाँच मिल जाएगा, कितना नौ पॉइंट पाँच, और उसकी पी की इक्वल टू नौ सौ पचास रहेगा ये आपका, ठीक है ना, नौ सौ पचास आपका आंसर रहेगा यहाँ पर। तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है अभी। चलिए नेक्स्ट कर दिए। यहाँ पे देखिए क्या कहा है, दो हज़ार छः सौ पैंसठ रुपये की धनराशि को दो भागों में इस प्रकार, दो भागों में उधार इस प्रकार दिया गया कि प्रथम भाग पर तीन परसेंट प्रतिवर्ष की दर से आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से और द्वितीय भाग पर पाँच प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से तीन वर्ष में अर्जित ब्याज बराबर हो तो द्वितीय भाग की धनराशि कितनी होगी। ठीक है, तो जाहिर सी बात जैसा कहा गया वैसा आपको करना होगा, बस ये आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझना थोड़ी देर के लिए है ना। ब्याज बराबर है तो एक सपोज करो कि एक तो फर्स्ट था, फर्स्ट पे कितना था तीन परसेंट और गुना आठ है ना। दूसरा कितना था आपका सेकंड तीन परसेंट पाँच गुना तीन, तीन से तीन काट दिया यहाँ पे, फर्स्ट बाई सेकंड कितना हुआ यहाँ पे, यहाँ पे पाँच बटे आठ, तो टोटल कितना हुआ तेरह, और तेरह को बोल दिया आपका यहाँ पे कितना बोल दिया छब्बीस पैंसठ, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह पंजे पैंसठ, इतने का मल्टीपल हुआ। द्वितीय भाग, तो द्वितीय भाग की रही राशि ये, तो दो सौ पाँच आठ पंच चालीस और आठ दूनी सोलह, कितना रहा ये छः सौ अस्सी, कितना रहा ये सोलह सौ अस्सी आपका राशि रही, ठीक है ना, सोलह सौ अस्सी। चलिए यहाँ पर एक और क्वेश्चन करते हैं। एक आदमी तीन माह के लिए एक बैंक से बारह सौ रुपये का कर्ज लेता है। कितने का कर्ज लेता है वो? बारह सौ का। अच्छा, वह पाता है कि उसे बारह सौ छत्तीस रुपये बैंक को लौटाना होगा। कितना लौटाना होगा? बारह सौ छत्तीस। ठीक है, तो ब्याज की दर क्या रही? तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तीन माह की बात है, बस नॉर्मल कर दोगे आप इसे। ठीक है, तो कितना बारह सौ था, बारह सौ छत्तीस हुआ, तो छत्तीस का प्रॉफिट बारह सौ पे गुना क्या कर दोगे सौ, और तीन माह, तीन माह को साल में कन्वर्ट करोगे तो वन बाई फोर, तीन चौक बारह, तो ठीक है चार ऊपर पहुंच जाएगा, दो जिसो दो चार, तो ये कितना रहा बारह परसेंट दर थी। कितनी थी? बारह परसेंट दर थी। ठीक है, और करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे क्या कहा गया, एक व्यक्ति ने पाँच हजार रुपये दो वर्ष के लिए चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर उधार लिए। वह तत्काल इसे किसी दूसरे व्यक्ति को छः से ही एक बटा चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर दो वर्षों के लिए उधार देता है। इस प्रकार पूरे सौदे में उसे कितने प्रतिशत का लाभ या हानि हुई? कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर अगर देख लीजिए तो दूसरे व्यक्ति को कितना दिया, साढ़े छः, छः पॉइंट पच्चीस, अब हो गया चार पॉइंट पच्चीस, तो यहाँ पे कितना हुआ दो पॉइंट दो पाँच प्रतिशत। ठीक है ना, कितना हुआ दो पॉइंट दो पाँच प्रतिशत। अब यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम है नहीं ना, ठीक है।
अगर यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है तो अब आपको करना क्या होगा, तो ये जो है ये प्रॉफिट रहा आपका, है ना, इतने परसेंटेज, तो यही परसेंटेज आपको बस निकाल देनी है। कितनी पूरे सौदे पर लाभ पूछा ना उन्होंने, तो पाँच हज़ार आपका ऑलरेडी था ही, इतने पे दो पॉइंट दो पाँच निकाल दोगे, दो साल की बात है, और बटे में आपको रखना होगा सौ, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर दीजिए, पाँच दूनी दस, और ये पॉइंट हट जाएगी, सौ हो जाएगा, तो दो सौ पच्चीस ही रहेगा दोस्तों ये आपका, इतना रहा। यहाँ पर क्या करना है देखिए, यहाँ तिहत्तर रुपये का पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से ग्यारह मई उन्नीस सौ सतासी से दस सितंबर उन्नीस सौ सतासी तक दोनों दिनों को दोनों दिनों को सम्मिलित करने पर साधारण ब्याज कितना होगा, यानी लास्ट वाला दिन भी और ये भी। अगर ये देख लिया जाए तो टोटल कितने होंगे, यहाँ पर ग्यारह भी ऐड करना है, यहाँ पर सत्रह भी, ठीक है ना, तो हो गया कितना एक सौ तेईस दिन, ठीक है ना, दिन कितने हुए एक सौ तेईस, और दर थी आपकी पाँच परसेंट, ठीक है ना, और पी कितना था तिहत्तर सौ रुपये, ठीक है ना, पी था तिहत्तर सौ रुपये, तो यहाँ पर कितना रहा तिहत्तर सौ रुपये, तो ये रहा आपका, और फिर कितना <coughs> पाँच गुना एक सौ तेईस बटे तीन सौ पैंसठ और बटे सौ और लिखना आपको, जीरो से जीरो काट दीजिए, इससे काट दोगे तो तीन पाँच पंद्रह, तीन दूनी छः, ठीक है ना, तो इससे इसे काट दीजिए, तो एक सौ तेईस था, तो जाहिर सी बात है, तो तिहत्तर से काट दोगे तो पाँच दफ़ा कट देगा और पाँच से पाँच कट जाएगा, तो एक सौ तेईस ही मिला दोस्तों ये तो बस जितने दिन थे ये रहा एक सौ तेईस। यहाँ पर क्या करना आपको, एक व्यक्ति के पास दस हज़ार रुपये की धनराशि निवेश के लिए है, इसमें से वह चार हज़ार रुपये को साधारण ब्याज की दर की पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज की दर पर तथा साढ़े तीन हज़ार को चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर निवेश करता है। शेष धनराशि को वह किस दर से निवेश करे ताकि उसकी आय पाँच सौ हो जाए। आय कितनी हो जाए उसकी पाँच सौ। दस हज़ार रुपये पर निवेश करता है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दस हज़ार थे टोटल, यहाँ से अगर देख लिया चार हज़ार तो ये था। अच्छा दूसरा कितना बचा, चार हज़ार तो एक बंदा लेके चला गया, तो अगले बंदे के पास कितना बचा, जाहिर सी बात है यहाँ पर बचा है ना, चार हज़ार साढ़े सात और पच्चीस सौ बचा भी है। कितना बचा? पच्चीस सौ। ठीक है, अगर पच्चीस सौ पर अतिरिक्त ब्याज देख लिया जाए तो यहाँ का ब्याज भी देख लेते हैं पहले, साथ साथ चलते हैं करते हुए, है ना, इसमें फ़ायदा रहेगा हमारा। तो चार हज़ार का पाँच परसेंट निकालोगे तो कितना मिला? दो सौ। भाई चार हज़ार का पाँच परसेंट निकाला तो कितना मिला आपका? दो सौ। इसी तरीके से आपने निकाल दिया कितना, साढ़े तीन यानी हज़ार का चार परसेंट बटे कितना सौ, यहाँ पर रहा एक सौ चालीस। अगर एक सौ चालीस हुआ तो टोटल हो गया कितना? तीन सौ साठ, और उन्हें चाहिए कितना? तीन सौ चालीस हुआ तो जाहिर सी बात और बचा कितना आपका, यहाँ पर टोटल हुआ तो और बचा एक सौ साठ। एक सौ साठ का उन्हें प्रॉफिट चाहिए कितने पे? पच्चीस सौ पे। एक सौ साठ का प्रॉफिट पच्चीस सौ धन बचे हुए गुना कर दोगे सौ, समय कुछ है नहीं, ये लीजिए जीरो से जीरो कैंसिल और छः पॉइंट चार प्रतिशत आपकी दर थी वार्षिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसे भी देख लेते हैं। किसी धनराशि पर साधारण ब्याज की दर से साधारण ब्याज मूलधन का पच्चीस बटे सोलह हो जाती है। यदि दर की संख्या प्रतिशत और सब बराबर है, दोनों दर और समय की संख्या बराबर, तो पच्चीस बटे सोलह गुना सौ और ये करना होगा रूट यानी पाँच बटे चार गुना दस, तो पचास हुआ। तो जाहिर सी बात है कितना होगा ये, ये तो दो, ये पाँच, पच्चीस, साढ़े बारह परसेंट। ठीक है, ये था आंसर आपका। ये लीजिए यहाँ पे इसमें क्या करना है, कोई साधारण ब्याज, कोई राशि साधारण ब्याज के द्वारा तीन वर्षों में स्वयं की सात बटा छः हो जाती है। कितनी हो जाती है? सात बटा छः। प्रॉफिट हुआ एक का छः के हिसाब से गुना सौ बटे तीन, तो यहाँ पे दो, यहाँ पे हो गया पचास, पचास बटे छः, छः अड़तालीस और एक बटा तीन परसेंट है ना, ये थी दर आपकी। तो कितनी थी ये सही से लिखी नहीं गई, ये होगी दोस्तों अट्ठारह परसेंट वैसे गलत है लिखी गई, तो कितनी होगी आठ सही आपकी। ये एक बार देख लीजिए फिर भी, एक का प्रॉफिट हुआ छः पर, तीन वर्षों में तो छः से डिवाइड करना होगा, यहाँ पर दो, अच्छा दो से काटा तो आपका ये गलती हुआ दोस्तों, यहाँ पे दो से काट देते हैं, यहाँ पे मिलने वाला है तीन, कितना, यहाँ पे तीन और यहाँ पे पचास, नौ, तो ठीक है ना, नौ पंजे पैंतालीस, पाँच बटा नौ परसेंट ये रहेगी। तो आंसर आपका क्या रहेगा, ये वाला, ठीक है। इसमें क्या कहा गया है, एक धनराशि पर पाँच वर्षों का साधारण ब्याज उसी राशि का एक चौथाई है। साधारण ब्याज क्या है, उसी राशि का एक चौथाई है, ठीक है, यानी एक बटा चार है साधारण ब्याज राशि का, गुना सौ बटे पाँच और लिखना होगा, तो पाँच परसेंट दर था, ठीक है, कितना था, पाँच परसेंट दर, ये रही दोस्तों। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। किसी किस दर पर दर होगा दोस्तों, ये थोड़ा सा गलती से हो गया टाइप, यहाँ पर होगा ये दर, है ना। किस दर पर छः वर्षों का साधारण ब्याज उसी राशि का नौ बटा पच्चीस हो जाता है, कितना हो जाता है, नौ बटा पच्चीस गुना करोगे सौ बटे छः, तीन दूने छः, तीन तिया नौ, ठीक है, पचास से दो तो छः परसेंट था आपका। तो ये रहा पहला वाला ऑप्शन, ठीक है ना। यहाँ पे क्या कहा गया देखिए, एक धनराशि पर साधारण ब्याज उस राशि का एक बटा छः प्रतिशत है। उस राशि का कितना है, एक बटा छः पर, उसमें यदि वर्षों की संख्या दर की संख्या के बराबर एक बटा छः है गुना सौ, और जब बराबर हो तो ये आपको लिखना पड़ेगा रूट, ठीक है ना। तो अगर ऐसा कर दिया, ये वैसे गलती से लिखा हुआ सोलह था दोस्तों, एक बटा, हाँ अब हो जाएगा दस बटे कितना रहा चार, तो ढाई परसेंट है आपका। तो कहाँ है ढाई परसेंट, नहीं ये रहा ढाई परसेंट, ठीक है ना। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। फिर चलते हैं नेक्स्ट पर दोस्तों। यहाँ पर क्या कहा गया, किसी राशि का छः सही एक बटा चार वर्षों में अपने उस राशि का तीन बटा आठ हो जाती है। कितना हो जाता है, तीन बटे आठ गुना सौ, और बटे में यहाँ लिखोगे पच्चीस बटे चार ऊपर पहुँच जाएगा, चार दूनी आठ, पच्चीस चौके सौ, ये दो, तो छः प्रतिशत है। दर कितनी थी यहाँ पे, छः प्रतिशत है। एक मिनट दोस्तों, यहाँ पे ये है क्वेश्चन, पच्चीस पर नंबर गलत लिखा हुआ था, इस पर पच्चीस ही है, इस पर भी, ठीक है ना, समझ गए। अच्छा, किसी निश्चित राशि पर साधारण ब्याज उसी राशि का सोलह बटा पच्चीस हो जाता है, और यहाँ पर दर और समय की संख्या समान हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो सोलह बटा कितना हुआ पच्चीस, ये कितना रहा सौ, तो कितना रहा ये आपका चार बटे पाँच गुना सौ, तो ये रहा बीस परसेंट, पाँच दून दस, ये भी दस बचा दोस्तों, दो मिला खाली ये, ठीक है ना, कितना रहा है ये दो। अच्छा तो अगर ये दो है, ठीक है ना, यहाँ पर था दस, तो ये दो मिला, तो आठ परसेंट थी ब्याज की दर। कितनी थी आपकी? आठ परसेंट, ये रही ब्याज की दर। यहाँ पे क्या कहा गया, यहाँ पे कहा गया किस धनराशि पर साधारण ब्याज मूलधन का एक बटा नौ हो जाता है, और इसमें भी वही दर और प्रतिशत की संख्या बराबर हो, तो एक बटा नौ गुना सौ रूट, तो दस बटा कितना रहा तीन, तो तीन सही एक बटा तीन प्रतिशत है ये। तो ये है दोस्तों यहाँ पर लास्ट डी ऑप्शन। यहाँ पे क्या कहा गया देखिए, पाँच सौ रुपये का दो वर्षों के दो भिन्न भिन्न बैंकों से प्राप्त ब्याज का अंतर ये है, ठीक है, तो ब्याज की दरों का अंतर क्या है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पाँच सौ रुपये है ना, तो ये तो फ़ायदा ही हो रहा ना उनका, दो पॉइंट पाँच का फ़ायदा हुआ कितने, पाँच सौ पे गुना सौ कर दो अगर बटे दो, तो ठीक है। अगर यहाँ से पॉइंट हटा दोगे तो ये है ना, जीरो से हटाओगे सौ की गुना करें तो ये हुआ ढाई सौ, ये हुआ कितना पाँच सौ और गुना दो और है पाँच सौ, इससे काट दिया एक बटा दो यानी एक बटा चार, तो इसे क्या लिख दोगे जीरो पॉइंट दो पाँच परसेंट है ना। ए इज जस्ट वेट, एक तो रहा ये और यहाँ पर रहा आपका ये, यहाँ पर, ठीक है। प्रभात ने एक बैंक से कुछ राशि आठ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर पर दर पर उधार ली और उसने वही राशि बारह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर पर आशीष को उधार दी। तदनुसार बारह वर्षों में के बाद उसने नौ सौ साठ का लाभ हुआ, तो मूल राशि कितनी थी? तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना, जैसा कहा गया वैसा आपको करना है बस। कितने का प्रॉफिट हुआ यहाँ पे, नौ सौ साठ था ना, नौ सौ साठ का लाभ हुआ, तो ठीक है, नौ सौ साठ का तो हुआ लाभ गुना सौ, कितने पर है, दोनों का अंतर निकाल दीजिए दरों का, चार परसेंट, और ये रहा बारह साल के लिए, बारह बटे में रख दिया, बारह चौक अड़तालीस दूनी छियानवे यानी बीस, तो दो हज़ार थी भाई, जाहिर सी बात है वो आपकी राशि कितनी थी वो दो हज़ार। चलिए यहाँ पर एक क्वेश्चन और है, दो बराबर राशियाँ क्रमशः दो वर्ष और तीन वर्ष में आठ प्रतिशत साधारण ब्याज की दर पर उधार ली, ब्याज का अंतर छप्पन था, तो उधार ली गई राशियाँ तिरासी थी। तो सेम है राशि, दोनों का अंतर कर दीजिए, दोनों का अंतर कितना रहेगा आठ गुना, यहाँ पे कितना रहा एक और गुना सौ तो करते ही हो, आठ सौ छप्पन, तो सात सौ रुपये थी आपकी राशि। क्या थी? सात सौ रुपये, ये रही आपकी राशि। तो दोस्तों आज की ये क्लास ख़त्म हुई आपकी, और इसी के साथ एक आपके लिए आवश्यक सूचना है। अब आवश्यक सूचना क्या है सर वो भी बता दीजिए। आवश्यक सूचना ये है दोस्तों कि हमारे इसी चैनल पर आपको करंट अफेयर्स भी पर डे प्रोवाइड करा दी जाती है, ठीक है। करंट अफेयर्स तो आप सोच रहे हैं करंट अफेयर्स की तो वैसे ही समस्या है, तो आप अब निश्चिंत हो जाइए दोस्तों, आपको यहीं पर करंट अफेयर्स प्रोवाइड करा दी जाती है। और ये ऐसा नहीं है दोस्तों अभी से, यहाँ से तकरीबन एक साल से current affairs per day provide करा दी जा रही है। और इस क्लास की बात करें तो ये फोर ए एम से स्टार्ट होती है और ये होती है फाइव ए एम से स्टार्ट, ठीक है ना। और बेनिफिट ये हुआ कि ये शॉर्ट वीडियो है दोस्तों, शॉर्ट वीडियो तो शॉर्ट वीडियो का मतलब है आपको ओनली वन मिनट बस देनी है आपको, और वन मिनट में आपका जो करंट अफेयर्स है वो पर तैयार हो जाया करेगा, ठीक है ना। और इसी के चक्कर में आपको हम, हम आपको अच्छा सा गाना भी सुनाएंगे। तो दोस्तों इसी के साथ मैं संजीव तोमर एक बार फिर विदाई लेता हूँ आपसे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी निरंतर जारी रखिए। कब तक दोस्तों? जब तक ज्वाइनिंग लेटर हाथ में ना हो। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।